चैनल को सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगलों जो बैल का इकन अपली जाब इसे जरू प्रेस करें साथी साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको बनी लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नमरता बदोरिया इंडियन यूटूबर और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है तो दोस्तों क्या आप भी परेसान हैं अपनी बबासीर से यानि की पाइल्स से दोस्तो जो यह बबासीर होती है यह एक आम समस्या हो चुकी है तो कि आज कल का जो गलत खान भीना का सिस्टम है न यही तो गड़बड है इसी से कब जोता है कब जिसे फिर बबासीर हो जाती है तो दोस्तो वीडियों बने रहिए लास्ट में आपको मैं बताऊंगी कुछ ऐसा कि जिससे कि आपको दोबारा बबासीर ना हो बहुत से लोग यही कमेंट करते हैं कि दोबारा से फिर से मस्य हो जाते हैं बबासीर हो जाती है तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे कि आपको कभी भी दुबारा बबासीर नहीं होगी दोस्तो जब बबासीर हो जाती है तो इसमें मल दोर में असेहनी तकलिफ होती है मल दोर में काटे सी चुबन होती है मस्य में घाओ हो जाते है और फटापट से बस ये नुश्का कर लीजिए बस खतम करानी पाइल से की आज मैं आपको एक ऐसा सरल और देशी उपाय बताऊंगी इस उपाय को अगर आपने कर लिया तो मात्र आपको तीन दिन में ही छुटकारा मिल जाएगा पाइल से के रोग से तो चलिए वीडियों बने आपको बताऊंगी और पीने का सिस्टम बताऊंगी दोस्तो मैंने बवासीर के मस्से के लिए मलम भी बताया है उसका वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ अगर आपको मंलम चah TS तो उसका वीडियो आप देख लेना मेरा चैनल करना उसमें आपको वीडियो मिल जाएगा अब चलिए अब करना क्या है इस नुस्के के लिए इस नुस्के में आपको लेना है सबसे पहले कच्चा दूद यानि की raw milk दोस्तों आप लोग सबी लोग जानते हैं कि दूद में एक तो केल्सियम भरपूर मातरा में होता है और कच्चा दूद पीने में कितना फायदा करता है आपके घर में अगर बड़े बुजर कोंगे न तो उनसे पूछना कि पहले के जमाने में कच्चा दूद ही दिया जाता था बच्चों को पीने के लिए बड़े भी पीते थे कच्चा दूद क्योंकि कच्चा दूद बहुत बताउंगी और मैं कुछ ऐसा को बताउंगी जिससे कि आपको कभी भी आपना सीर नहीं करना तो यहां आपको करना बलीजी है लिए और आप दूसरी सामकरी हमें लेना है दोस्तों यह हल लेना है आपको लेना है यह यह भी आपको अपनी किचिन में मिल जाएगा अब आप सभी लोग जानते हैं कि जो हल्दी पाउडर होता है यह होता है एंटी वाइटिग यह आपके बवासीर के मसों को सुखा देगा वहां का इंफेक्शन खतम करेगा आप क्या करें मैं इसमें करीबन आप आदे चम्मच क करीब आप इसमें हल्दी पाउडर मिला दें इस दूद में दोस्तों इसके को करना आप देखना आपको मात्र तीन दिन में ही आराम मिलेगा आप बस इसको करके देखना तो चलिए यहां पर मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है दूद में और अब इसके वाद में हम क्या क बहुत से लोग नहीं जानते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना फ्री होता है तो चलिए अब इसमें मैंने हल्दी बॉर्ट डाल दिया है अब इसमें तीसरी सामगरी क्या रणनी है यह तीसरी सामगरी दोस्तों है लेमन यानि की नीवू यह अथी इंपोर्टेंट है इसमें जो आलेंगे तो दूद फट जाएगा तो उसका भी मैक ट्रिक आपको बताती हूं तो चलिए यहां पाने नीवू को कट कर लिया है अनिकीऍक पीन करन yan, तो इस तरीके से आप नीवू का D57 निकाल लीजिए अब आपको इस नीबू के जूस को करना क्या है वो मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले मैं इस जूस का बीज निकाल दे रही हूँ जोस्तो आप सभी लोग जानते हैं कि नीबू में सैट्रिक एसिट होता है और ये आपकी बबा सीर को सुखाने में बबा सीर के दर्द को खतम करने में मदद करता है और जो ये हल्दी पॉटर हमने यूज किया है वो भी दर्द को खतम करने में जल्दी से जल्दी मदद करता है अब आप क्या करेंगे इस तरीके से आप लेमन को लीजिए जूस निकाली है एक कटोरी में इतनी तैयारी आपको करनी पड़ेगी, तो और इसके बाद में तुरंत आप दूद को लीजिए, और दूद को सबसे पहले आप इसमें जो हल्दी पौर्टर डाला है, थोड़ा आप इसे mix कर लीजिए, इस तरीके से, यानि कि दूद को चला लीजिए, इस तरीके से, अब इ में तुरंत नीबू डालिए और तुरंत इस दूद को पी जाईए मतलब आपको एक मिनट भी नहीं लगाना है इस दूद को पीने में तुरंत आप एक सास में इस दूद को पी जाईए नहीं तो दोस्तों यह दूद फट जाएगा दूद फटना नहीं चाहिए अगर दूद एक ग्लास दूद में आदा नीबू आपको साम को लेना है आदी नीबू का जूस तो इस तरीके से आप लगातार आप तीन दिन से चार दिन तक करेंगे तो आप देखना आपकी कितनी भी भेंकर पाइल सो बबासीरो आपके बबासीर में पहले दिन से जब आप पहले दिन इ अब दोस्तों बात करते हैं अगर आपकी बबासी आयानी की आपकी पाइल से पंद्रे दिन पुरानी है या एक महीने पुरानी है तो दोस्तों आप इस मुस्के को लगातार आप आठ से दस दिन तक इसको लीजीगा और इसके कोई भी side effect नहीं है आप यह मत सोचना कि आपको नुक्सान करेगा इसके side effect हो जाएंगे ऐसा कुछ नहीं होगा आप इसको बस try करिए घर की चीज़े कभी नुक्सान नहीं करती है पहली बाद तो आप यहीं समझ लीजिए अब आते हैं आपके सवाल पर यानि कि कमेंट पर कि आप लोग कमेंट करते हैं कि दुबारा से ववासीर हो जाती है इसके लिए आप यह करना बस बाहर की चीज़ों को खाना छोड़ देना होटल का खाना छोड़ देना और बादी चीज़ों को खाना छोड़ देना बादी चीज़ों जैसे उरत की डाल और आपकी अर्वी और आपकी गोभी यह सब चीज़े बैगन यह सब चीज़े छोड़ देना आप राजमा यह सब छोड़ना आप देखना आपको कभी भी जीवन में बवासी नहीं होगी अब चलो मै यह नहीं कहते हूं कि आप बिल्कुल छोड़ दीजिए लेकिन कभी-कभी मन होता खाने का तो जैसे आपने कोई बादी चीज खाई या कहीं फार्ष फूर खाया या बहुत तेज ज्यादा तेल मसाले वारी सब्जी खा ली तो उसके लिए आप करना किया जैसे आप खा ले र वीडियो बनाती हूं आपके लिए तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और प्लीज वीडियो में देखा कर ये पूरी देखा कर ये तब है आप इसका फायदा उठाएंगे तो चलिए मैं मिलती हूं नहीं वीडिए साथ नहीं नुसकी के साथ अब तक लिए न नमस्कार